Hello दोस्तों, welcome back my YouTube channel. दोस्तों, झारखंड से निकाले गए तीन विभिन्न वैकेंसी के बारे में चर्चा करेंगे जो कि आपके लिए काफ़ी यूजफुल साबित हो सकती है, जो कि सारी वैकेंसी आपके जेन्युइन वैकेंसी है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें ताकि इसी तरह का यूजफुल नोटिफिकेशन आपके पास लगातार पहुंचता रहे। दोस्तों, सबसे पहले ये वैकेंसी हम लोग देखते हैं। ये वैकेंसी जो है दोस्तों आपका राँची जिला से वैकेंसी निकाला गया है, जो कि आप देख सकते हैं कि DAV Alok public school की तरफ से ये वैकेंसी निकाला गया है, जो कि गढ़गांव राँची बेड़ों से आपका 4 किलोमीटर दूर है। यहाँ पर दोस्तों सभी विषयों में टीचर की आवश्यकता है, माली का आवश्यकता है, ड्राइवर का आवश्यकता है, प्लम्बर का आवश्यकता है, गार्ड की आवश्यकता है। यहाँ पर संपर्क नंबर भी दिया गया है, कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया गया है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों, जो नेक्स्ट वैकेंसी निकली हुई है आपका यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में 1500 पदों पर वैकेंसी निकली गई है, जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर लोकल बैंक ऑफिसर पद के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकली हुई है। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। आवेदक जो है ग्रेजुएट होना चाहिए और इस पद पर वे आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि अभ्यर्थी unionbankofindia.com में .in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अभ्यर्थी जो है रजिस्ट्रेशन विंडो को खोल दिया गया है और 13 नवंबर तक आप ऑनलाइन माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर क्लियर कर दिया गया है कि जबकि फॉर्म प्रिंट करने के जो अंतिम तिथि आपका 28 नवंबर तय की गई है। इस भर्ती के लिए ऐसे अभ्यर्थी जो है आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से या विश्वविद्यालय से किसी भी स्ट्रीम में फुल टाइम आप बैचलर यहाँ पर डिग्री प्राप्त किए हुए हों। और न्यूनतम जो उम्र सीमा रहेगा इसका 20 वर्ष है, जबकि अधिकतम यहाँ पर 30 वर्ष यहाँ पर निर्धारित की गई है। दोस्तों, नेक्स्ट वैकेंसी जो है आपका झारखंड स्टेट ओपन यूनिवर्सिटी की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है, जो कि 4th grade vacancy निकाली गई है, जो कि ग्रेड 4 में आपकी बहाली होगी। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं आप दोस्तों कि पदों की संख्या जो है आपका अनरिजर्व के लिए 6 है, ST के लिए 2 है, SC के लिए 1 है, BC1 के लिए 1 है और BC2 के लिए 1 पद है, EWS के लिए 1 पद है। टोटल पदों की संख्या यहाँ पर 12 पद है। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है इसमें आवेदन कर सकते हैं जो मैट्रिक पास है। और नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि ये जो आवेदन है सिर्फ ऑनलाइन के माध्यम से ही आप आवेदन कर सकते हैं। स्टार्टिंग डेट ऑनलाइन एप्लीकेशन का 30/9/2024 बोला गया है। क्लोजिंग डेट जो है यहाँ पर दोस्तों बढ़ा दिया गया है, 20 नवंबर 2024 यहाँ पर कर दिया गया है, 20/11 बोल सकते हैं 2024 यहाँ पर कर दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पर नेम ऑफ पोस्ट में आपका 4th grade staff बोला गया है और आपका ग्रुप सी का ये पद है। लेवल जो है 2 के अनुसार रहेगा। वेतन आपको 5,200 से 20,200, 1900 रुपया ग्रेड पे रहेगा। नेक्स्ट है दोस्तों कि यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म भरने के पहले यहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशन मतलब मैट्रिक पास होना चाहिए।
और किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट बोर्ड से यहाँ पर देख सकते हैं। और नेक्स्ट यहाँ पर क्लियर किया गया है कि आपका करेक्टर यहाँ पर ठीक ठाक ढंग से होना चाहिए, मतलब साफ़ सुथरा होना चाहिए, क्रिमिनल केस नहीं होना चाहिए और हेल्थ भी अच्छा होना चाहिए। और नेक्स्ट यहाँ पर एज कैटेगरी के बात किया है तो मिनिमम आपको 21 साल, मैक्सिमम 35 साल बोला गया है। इकोनॉमिकल वीकर के सेक्शन के लिए आपका 37 साल बोला गया है। BC1 BC2 के लिए यहाँ कैटेगरी फीमेल के लिए यहाँ पर 38 बोला गया है। और नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं कि BC1 BC2 economical weaker section के लिए आपको 40 ईयर्स भी बोला गया है ST SC candidate के सभी के लिए। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं 1/8/2024 के यहाँ पर एज का कटअप यहाँ पर तय किया गया है। रिजर्वेशन पॉलिसी का भी लाभ उठा सकते हैं ओनली झारखंड के लिए और बाकी स्टेट के लिए यहाँ पर अनरिजर्व कैटेगरी में यहाँ शामिल होंगे। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं कि एक्स सर्विस मैन भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, 5 साल के यहाँ पर छूट दिया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद फिर आपको पर्सनली टेस्ट या फिर आपका इंटरव्यू के माध्यम से चयन किया जाएगा, उसके बाद मेरिट लिस्ट बनेगा। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं प्रोबेशन पीरियड यहाँ पर 2 साल के लिए बोला गया है, 4th grade employ है आप लोग। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं कि अप्लाई जब करेंगे आप तो कलर फोटोग्राफ और सिग्नेचर के साथ भी अपलोड करना होगा, मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट भी यहाँ पर अपलोड करना होगा, यहाँ पर अंकशीट जो कि आपके लिए मतलब डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर निर्धारित करेगा। और नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट जो रहेगा दोस्तों सब डिविजनल ऑफिसर से 2/6/2016 यहाँ पर कट ऑफ डेट बोला गया है, उस डेट से आपका होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर सर्कल ऑफिसर के लिए आपका जो रहेगा 19/7/2024 यहाँ पर बोल दिया गया है, ऑनवर्ड्स यहाँ पर कटअप यहाँ पर रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट का बोला गया है। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं कि कास्ट सर्टिफिकेट के लिए आपका 25/2/2019 से आपका डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से या फिर डिप्टी कमिश्नर से या सब डिविजनल ऑफिसर से होना चाहिए। तो इसी फॉर्मेट में आपका 25/2/2019 यहाँ पर कटअप बोला गया। सर्कल ऑफिसर से आपका 25/2/2019 से ही बोला गया है कास्ट सर्टिफिकेट के लिए। यदि आप कहीं काम कर रहे हैं तो आपको अपने विभाग से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी यहाँ पर अनिवार्य रूप से संकलन करना पड़ेगा, अपलोड करना पड़ेगा। डॉक्यूमेंट जो जो आप अपलोड करेंगे यहाँ पर के भी यहाँ पर निर्धारित कर दिया गया है, इसी के भी के अनुसार आप लोग यहाँ पर निर्धारित कर सकते हैं और अपलोड कर सकते हैं। फीस के बारे में बात किया है तो 1000 यहाँ पर बोला गया है कि आपका जनरल के लिए, BC1 BC2 के लिए, EWS category के लिए 250 रुपये यहाँ पर बोला गया है SC ST schedule caste के लिए। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं दोस्तों कि इम्पोर्टेंट पॉइंट भी बोला गया है कि आप एप्लीकेशन सिर्फ इंग्लिश माध्यम से ही यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और नेक्स्ट यहाँ पर सारा डिटेल है जो कि आप लोग देख सकते हैं।
नेक्स्ट है दोस्तों, यहाँ पर क्लियर कर दिया गया है कि आप लोग जो भी यहाँ पर डॉक्यूमेंट भरेंगे और उसका यहाँ पर आप लोग फ्यूचर के लिए यहाँ पर रेफरेंस के लिए यहाँ पर रख लेंगे। UTR भी आपको यहाँ पर रख लेंगे। और नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं जो मतलब आप फीस ट्रांजैक्शन करेंगे वही यहाँ पर क्लियर किया गया है। यूनिक ट्रांजैक्शन रिसिप्ट आपको रखना अनिवार्य है। नेक्स्ट यहाँ पर बोला गया है दोस्तों कि सिलेबस के बारे में बात किया गया है, तो सिलेबस आप लोग देख सकते हैं कि पेपर 1 ही रहेगा। Total number of question 100 number रहेगा और फुल मार्क्स आपका 100 नंबर का रहेगा। ड्यूरेशन आपका 2 घंटा का रहेगा। क्वेश्चन जो है आपका दोस्तों जनरल अवेयरनेस से 25 क्वेश्चन रहेगा, रीजनिंग से 25 रहेगा, मैथमेटिक्स से 25 रहेगा और झारखंड से 25 रहेगा। टोटल यहाँ पर 100 नंबर का आपका एग्जाम होगा, 100 क्वेश्चन ही रहेगा, 2 घंटा यहाँ पर समय दिया जाएगा। धन्यवाद।